दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो है सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा सब पर बनी हुई है। तो दोस्तों आज मैं फिर आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। और जो है दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है ना, वो होने वाली है, कुछ लोगों ने जो है एक, एक दो जनों ने मेरे को व्हाट्सएप पे ख़ास तौर पर बहुत बार रिक्वेस्ट की है कि जो है हमें ये बताइए कि अगर हमारे शरीर के ऊपर जो है या हमारी बुद्धि के ऊपर जो है बुद्धि पकड़ लेता है संकट या फिर प्रेत जो है वो हमारे शरीर को पकड़ लेता है और किस तरह से वो हमारी बुद्धि को हर लेता है, पूरा जो है हमारा सोचने समझने की क्षमता को बदल देता है, वो सारी बातें आपको इस वीडियो में ही पता चलने वाली हैं। तो सोचा दोस्तों कि ये जो है सवाल सबके हित में है, तो आज इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और जो है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
दबा दे वो बटन भी।
जय श्री
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। mehandipur की पवित्र शक्तियां आपका कल्याण करें। फिर शुरू करते हैं आपके लिए एक नई जो इनका टॉपिक है, बहुत बढ़िया बढ़िया। देखो टॉपिक ऐसे ही होने चाहिए जिसमें समस्त व्यक्तियों का कल्याण हो और उनको हर प्रकार की नॉलेज मिले। देखिए जो भी हम ज्ञान दे रहे हैं श्री बालाजी महाराज की कृपा के अनुसार दे रहे हैं और अपने दूत महाराज की शक्तियों के अनुसार दे रहे हैं। और जैसा हमारे जीवन में हमने अनुभव किया, जिस प्रकार की चीज़ों को हमने अनुभव किया, महसूस किया, देखा अपने लाइफ में कि इस प्रकार के संकट भी होते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो आदमी को ऐसे ऐसे भ्रमित करती हैं। धीरे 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 वो अनुभव बढ़ता है। कोई भी आदमी एक दिन में सिद्ध नहीं होता। सिद्धि पाने के लिए अपना पूर्ण जीवन भी व्यापित कर देता है व्यक्ति, लेकिन चाहे परमात्मा तो एक दिन में भी सिद्ध हो सकता है। तो इसी प्रकार से जितना भी आपको ज्ञान मिले उसको अर्जित कीजिए और समझिए जितना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि भैया एक बात आपको आज बता देता हूँ, आज के समय की जो लड़ाई है वो आदमी को इस प्रकार आप किसी को नहीं कह सकते कि भाई हाथापाई की लड़ाई है। लोग मुंह से लड़ाई नहीं करते। आज तो कहते हैं मेरा वक्त तुझे जवाब देगा। कैसे कि दो मिनट में किसी का बुरा करवा देना, इस प्रकार के केस अनगिनत हमारे पास आते हैं और अनगिनत वो केस क्या कार्रवाई करें। आज मैं इस बातों पे टॉपिक पे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आपको कि अगर कोई प्रेत आपकी बुद्धि पर बैठा है और कोई आत्मा आपकी बुद्धि को ग्रहण कर रही है तो किस प्रकार वो आपका नुकसान करती है, उसको जानने के क्या-क्या संकेत हैं और क्या-क्या उसके कारण हैं और कैसे हम समझ सकें और इसके कैसे बचाव आप कर सकते हो।
कैसे बचाव
इस वीडियो को स्किप करके मत देखना। मेरी कोई भी वीडियो ज्ञान से जुड़ी हुई होती है, अज्ञानता से जुड़ी हुई नहीं होती। मैं समस्त वीडियो को बारीकी से लेकर चलता हूं ताकि जो सामने वाला व्यक्ति कोई अनपढ़ तबके का है या कोई पढ़े लिखे तबके का है तो वो जल्दी से उस ज्ञान को ग्रहण कर सके। इस प्रकार का मेरा मकसद होता है वीडियो बनाने का, ताकि क्योंकि मेरे पास जिस हिसाब से कॉल आती है लोगों की, उनमें कई लोग ऐसे होते हैं तो कि पढ़े लिखे होते हैं, मुझसे रिस्पेक्ट से बात करते हैं, गुरुजी कैसे हो आप, गुरुजी पहले मेरा हाल चाल पूछते हैं। और कई ऐसे होते हैं, बाबा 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 हमने फ़ोन मिलाया है आपको, नंबर यूट्यूब से मिल, कई ऐसे प्रकार के भी हैं। तो मैं को तो स, हमको तो जैसे बाबा को सब प्यारे हैं, ऐसे हम भी सभी का सम्मान करते हैं। कोई भी व्यक्ति हमें फ़ोन करता है चाहे दिल से हम उसका आभार प्रकट करते हैं और उसके लिए प्यार जनक बातें करते हैं, उसके साथ उसको रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा देते हैं।
आभार।
किसी के साथ अगर किसी कारणवश हम फ़ोन नहीं उठाते तो उन्हीं व्यक्तियों का फ़ोन नहीं उठता जो गैर टाइम फ़ोन करते हैं। और अगर अगर कोई व्यक्ति मैसेज के जो थ्रू मैसेज के थ्रू हमारे से बात करता है तो उसको अच्छा रिस्पॉन्स देता है।
timing के
जैसे कि मैंने कल एक परसों एक वीडियो बनाई थी जिस पे मैंने आपको बताया था कि आप घर से ओसारा किस प्रकार ले जाते हो। उसके बाद तो मेरे पास पूछो मत कितने फ़ोन आ गए, किस किसकी अनगिनत गिनतियाँ। उससे कई वीडियो, दूत वाली वीडियो पे भी बहुत फ़ोन आए, बहुत से मान लो फ़ोन तो रोज ही आते हैं, रोज 30-40 फ़ोन हो जाते हैं डेली। लेकिन कई बार ये संख्या इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कई बार हमें खुद को नहीं समझ में आता, क्योंकि एक आदमी 10 मिनट 15 मिनट संतुष्टि मांगता है। अगर आप मुझसे सही तरीके से जुड़ना चाहते हो, सही तरीके से आप मुझे चाहते हो कि हम गुरुजी के माध्यम से कार्यक्रम करवाएं, तो आप पहले हमारे से व्हाट्सएप से जुड़िए। व्हाट्सएप से जुड़ने से आप मेरे से कंटिन्यू, क्योंकि व्हाट्सएप आपका कंटिन्यू चेक होता है रात को, डेली डेली चेक होता है किस व्यक्ति ने क्या-क्या लिखा है, किस व्यक्ति ने क्या-क्या लिखा है। फिर उस व्हाट्सएप के अकॉर्डिंग हम जब आपको पता लग जाता है कि हमने आपका मैसेज सीन कर लिया, उसके अकॉर्डिंग आप कार्रवाई कीजिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो, क्योंकि फिर ध्यान भटक जाएगा, तो इसीलिए मैंने आपको बता दिया कि शुरुआत में, एंड में बताता हूँ। कई लोग देखते हैं, कई लोग नहीं देखते, कई लोग दस, दो, दो मिनट की देखते हैं, कई लोग स्किप करके चले जाते हैं।
समझ ही नहीं आती।
जब कोई भी प्रेत आपकी बुद्धि को भ्रमित करता है, पकड़ता है, तो ये क्या किस प्रकार के संकेत होते हैं? जैसा कि आप बाहर बैठे हो, बाहर समाज में बहुत अच्छे तरीके से व्यापारिक तौर पर कर रहे हो, काम कर रहे हो, और अचानक ही कोई गाहक आता है। पहले मैं व्यापार से लेके चलता हूं, कोई गाहक आता है और आप कोई ना कोई बात पे ऐंठ कर लेते हो, कोई ना कोई बात पे एक छोटी सी बात होती है, मान लो कहीं कहीं ना कहीं अगर उस बात को देखा जाए गौर से तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती, और उससे आप उस ग्राहक को अपने दुकान से ऐड करके भगा देते हो। तो कहीं ना कहीं ये संकेत भी आपकी बुद्धि के ऊपर कोई ना कोई ऐसी छाया है जो बार बार आपको भ्रमित कर रही है। फोन करते करते अचानक ही आपकी एकदम तत्तापन हो जाना, मान लो जल्दी से जल्दी एकदम व्यापार के अंदर क्रोध उठ जाना, दूसरे की सामने की वाले की बात ना समझ में पाना कि यहाँ भी क्या है क्या नहीं है, भैया मैं नहीं जानता कुछ भी, ये है मेरे को तो ये काम करना चाहिए, तो ये, ये मतलब इस प्रकार का दिमाग भ्रमित हो जाता है, सोचने समझने की शक्ति खत्म हो जाती है उसकी, वो क्योंकि वो कोई और चीज उसके सिर पर बैठी है। फिर इसी प्रकार जैसे आप व्यापार करके अपने घर पे आ रहे हो, घर पे आते हो अचानक ही घर के अंदर कोई ना कोई बात पर उतंग उठना, बार बार, कोई बात ही नहीं है, कोई बात नहीं है, कोई लड़ाई की बात नहीं थी, अचानक ही पत्नी से लड़ पड़े या अपनी फादर से लड़ पड़े या माता से लड़ पड़े, या अचानक ही कोई बाहर का व्यक्ति आता है और अचानक ही घर में आप उसके साथ भी खैसा बहसी हो जाती है आपकी, व्यापार के प्रति खैसा बहसी हो जाती है। तो ये संकेत है। अचानक ही आपको पता लगता है कि कहीं ना कहीं आपके घर में दो लाख रुपया आ रहा है कहीं से, और अचानक ही वो पैसा कहीं ऐसे खुड्डे लाइन बढ़ जाता है, आपको पता ही नहीं लगता। या कोई आपको पता है कि ये प्रोजेक्ट हमारे को मिलने वाला है, ये काम हमारे को मिलने वाला है, और अचानक ही आप घर में अपने फादर या अपने भाई से कोई बात कर रहे हो कि हमारे को वो प्रोजेक्ट मिल, और वो प्रोजेक्ट अचानक ही आपके हाथों से निकल रहे हैं। एक एक दफा नहीं, बार बार कई दफे अगर इस प्रकार के कार्य हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई चीज आपके सिर पर बैठी है और वो सुन रही है, वो कहीं ना कहीं आपको बर्बाद करने की पूर्ण कोशिश कर रही है। और बार बार अगर मन में ऐसे ख्याल आ रहे हैं कि मैं मर जाऊं, मैं मर जाऊं, आपको अपने बच्चों की परवाह नहीं हो रही, आपके परिवार की परवाह नहीं हो रही, आपको अचानक ही मन में ये आ रहा है कि यार मेरे को तो मर जाना चाहिए, मुझे तो मर जाना चाहिए, तो ये कहीं ना कहीं आपकी बॉडी पकड़ी हुई है, कोई ऐसी एनर्जी है। ये भैया कई लोग ऐसे होंगे तो तर्क वितर्क कर सकते हैं वीडियो में, तो मैं उनको भी एक बारी चेतावनी इस प्रकार की दे दूं, भैया जिसके घर में बीतती है असली दर्द और दुख वही जानता है। ये बात आप जिसके साथ नहीं बीतती वो इस बात को नहीं समझेगा, वो इस वीडियो को भी नहीं समझ पाएगा, लेकिन जिसके साथ बीतता है वो ही जानता है कि सांप का काटना कैसा होता है, वही जानता है भैया सांप का काटना। जिसको सांप काटा ही नहीं जिंदगी में उसको भैया उसको नहीं पता लगेगा कि दर्द कहाँ से होता है, विष कैसे चढ़ता है, शरीर में अकड़न कैसे आती है।
पता ही नहीं।
तो अभी मैं किसी, अगर मान लो किसी ने पेशी खाई नहीं तो पेशी खाने वाले का अनुभव कैसे बता सकता है, कैसे बता दोगे भैया? अगर आपके शरीर पे कोई सौ ग्राम का शरीर पे वजन आया नहीं है, आपके शरीर के ऊपर कोई वजन आया ही नहीं, या शरीर के तो नहीं कोई ऐसा काम हुआ नहीं, तो आप इस चीज को नहीं बता सकते।
हाँ, लॉस हुआ ही नहीं कभी।
इस चीज को वही व्यक्ति बता सकता है जिसके साथ बीता है, जिसके साथ उसका शरीर के अंदर इस प्रकार का कार्य हुआ है, वही इस प्रकार के दर्द को जान सकता है। अब ऐसे ही कार्य क्या होता है, ऐसे ही आपके बच्चे, अगर आपके बच्चे अधिक से ज्यादा नींद ले रहे हैं, अधिक से ज़्यादा नींद नींद ले रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा नींद ले रहे हैं, हद से ज़्यादा नींद में सोए पड़े हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी संकेत है कि उसके साथ कोई ना कोई प्रेत बाधा सो रही है। जो कोई जरूरत से ज़्यादा अगर कोई खाना खा रहा है, जरूरत से ज़्यादा खाना खा रहा है, आज भूख तो दो रोटी की थी लेकिन खा गया मैं छह रोटी, तो कोई ना कोई एनर्जी आपके साथ खा रही है, वो वो भी वो भी ग्रहण कर रही है। और अचानक ही कोई बात हो ही नहीं, सब्जी सुब्जी सब पूरे घर ने, घर के को पूरी चीजें अच्छी लगी, कोई ना कोई बात पे बेफजूल के अगर घर में क्लेश उत्पन्न होते हैं, बेफजूल के, मान लो जिनकी कोई जिक्र नहीं, जिनकी कोई मर्यादा ही नहीं है, ऐसी ऐसी बातों के ऊपर कलेश उत्पन्न हो रहे हैं, तो कोई ना कोई एनर्जी है जो पीठ के पीछे छुपकर ऐसे कार्य कर रही है, कोई ना कोई प्रेत ब्यादा है, वो एक नहीं है, कहीं ना कहीं दो है या तीन है, तो कहीं ना कहीं वो ऐसा कार्य जरूर कर रहे हैं। अचानक ही आपकी दुकान बहुत अच्छी चल रही थी दो साल पहले, और अचानक ही दुकान के अंदर लॉस पे लॉस होने लग गया। मान लो एक दिन का लॉस हो गया सर गया, दो दिन का हो गया सर गया, अगर लगातार कोई कार्रवाई पे लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस लगता जा रहा है आपको, तो ये मत सोच लेना कि आपके कर्मों में भगवान ने ऐसा निर्धारित कर दिया, कहीं ना कहीं कोई और आपके कर्मों में हस्तक्षेप कर रहा है। उसके तो बाबा बाद में देखेगा, लेकिन एक बार तो वो आपका बैंड बजा देगा, उसका तो परमात्मा देखेगा, उसका तो वक्त में हिसाब होएगा होएगा।
बैंड बजा दे।
क्या पता आपने कभी पिछले जन्म में उसके साथ किया हो, तो ये तो लेन देन है, गेंद मैंने जैसे फेंका दीवार पे फेंकोगे, रिटर्न में तो आपके पास आएगी आएगी, आज नहीं आएगी कल आएगी, कल नहीं आएगी भविष्य में आएगी, सातवीं पीढ़ी में आ जाएगी, तीसरी में आ जाएगी, वो आनी तो है, वो तो तय है। तो इस प्रकार के संकेत जो है, ऐसे अनगिनत संकेत हैं जो आपकी बुद्धि को पकड़ती है आत्माएं। शरीर पर वजन महसूस होएगा। आज मैं आज मैं आपको आत्मा का वजन बताता हूं। 21 ग्राम का वजन होता है आत्मा का, जो कि इतने ही हिस्से पर आकर वास करती है। शरीर के अंदर अटैचमेंट हो जाती है, शरीर भारी होता है, कईयों का भारी होता है और कईयों का, ये भी एक किस्म की नस्ल होती है आत्माओं की। जैसे एक भै, एक भैंस की, गाय की, जीव जंतुओं की ऐसी नस्ल है, ऐसे ही आत्माओं की और प्रेत आत्माओं की नस्ल है, अलग अलग प्रकार के। समझ गए किस श्रेणी में कौन सी आत्माएं आ रही हैं। बेताल, ब्रह्म राक्षस, ये एक अलग उपाधियां हैं, लेकिन उसके अं-, अंडर में कई आत्माएं हैं जो कार्य कार्य करती हैं, वो अंडर में बहुत सारी आत्माएं होती हैं। तो उस प्रकार की आत्माएं जो है निरंतर कार्रवाई करती है। जैसे कि प्रेत आत्मा, समझ गए, सभी तो आत्माओं को प्रेत, एक का नाम तो नहीं चुना जाएगा ना, तो ये सब किसके अंडर में आ जाती हैं ये सारी। इस पे भी अपन कभी वीडियो बनाएंगे कि हाँ भाई कि हाँ मान लो कितनी किस कितने प्रकार की, इनकी गिनती नहीं है।
प्रेत आत्मा के
इनकी गिनती नहीं है, तकरीबन मैचिंग करती है सभी के साथ ही। कोई किसी को छलावा कह देते हैं, किसी को प्रेत कह देते हैं, किसी को बेताल कह देते हैं, किसी को भूत कह देते हैं, किसी को क्या कह देते हैं। तो भैया ये आपके घर की बुद्धि पकड़ते हैं और बुद्धि को पकड़कर उसी प्रकार से इसका 21 ग्राम का वजन होता है, शरीर के इन हिस्सों पर वास करती है, इन हिस्सों के ऊपर, और पूर्ण कंट्रोल कर लेती है आपकी समस्त इंद्रियों के ऊपर। पूर्ण कंट्रोल आपकी समस्त इंद्रियों पे कर लेती है और उसी प्रकार से दो मिनट में आपको चकमा दे देती है।
हाँ माइंड का।
दो मिनट में आपको क्या होता है, जब कोई आदमी, सोच के देखो, जब कोई आदमी सुसाइड करने जा रहा है तो दो सेकंड तक उसके मन में ये होता है मैंने मरना है, मरना है, मरना है, मरना है, और अचानक ही जैसे उसको कोई बंदा पकड़ लेता है तब वो दोबारा क्यों नहीं कूदता? कभी आपने देखा अगर किसी ने पकड़ लिया उसको दोबारा क्यों नहीं कूदता?
हाँ जी। <laughs> दोबारा तो नहीं
क्योंकि वो भ्रमित थी, वो जो दिमाग में जो जो छाया पर था, जो छाया पकड़ी हुई थी वो सिर्फ उसी क्षण तक पकड़ी हुई थी, उसके बाद तो हट गई। ओहो यार, बाद में वो पश्चाताप करेगा, अरे ये तो गलत है, मैंने तो बहुत गलत सोचा, डिसीजन लेने की सोची। तो इस प्रकार की आत्माएं हमारी बुद्धि को पकड़ती हैं, हमारे को लॉस करवाती हैं। जैसे कि कहीं हम कोई सट्टा बाजार या कोई शेयर मार्केट या कोई ऐसा कार्य है, अब मान लो लोगों की करा कराई की भी कई प्रकार की किस्म है। कोई हार्ड मसानी छोड़ रहा है, कोई गुग्गा मसानी छोड़ रहा है, कोई क्या छोड़ रहा है, कोई कैसे छोड़ रहा है, कोई किस प्रकार छोड़ रहा है, समझ गए। कोई चौकी छोड़ रहा है, कोई किस प्रकार का छोड़ रहा है, कोई मान लो कोई मसान छोड़ दिया या किसी का मसान जगा दिया या कोई मान लो या शमशान क्रिया कर दी, मान लो इसकी भी कोई गिनती नहीं है।
मसाना छोड़।
जितने हमारे देवी देवता हैं, शक्तियों का कई ऐसी होती हैं जो तामसिक प्रकार की शक्तियां होती हैं, उस प्रकार के लोग जल्दी कार्य कर लेते हैं क्योंकि वो जल्दी सिद्ध हो जाती हैं, और जो दैविक शक्तियां होती हैं वो कभी इस प्रकार का कार्य करती ही नहीं। तो इस प्रकार की चीज़ें हमारे शरीर पर जब वास करती हैं, हमारी बुद्धि को भ्रमित करते हैं भैया, तो ये प्रेत आपके शरीर पर रहकर अनगिनत कार्य करता है, अनगिनत कार्य कर सकता है। ये श्वास भी कर सकता है, शरीर पर रहकर किसी स्त्री के साथ श्वास भी कर सकता है, किसी स्त्री के गलत पार्ट में रह बंधे रह जाते हैं तो कहीं ना कहीं पुरुष के भी नीचे के हिस्से के पार्ट में रहते हैं। तो ऐसे ही जिन जिननी भी होती हैं, ऐसे कई प्रकार की अनगिनत आत्माएं हैं जो, लेकिन इनको समझेगा कौन? इनको वही समझेगा जैसे हीरे की परख एक जवेरी समझता है, तो उसी प्रकार इनकी जो परख होती है वो शक्तियां ही समझती हैं और शक्तियां ही बताती हैं ये क्या चीज़ है। अब जैसे मेरे पास कहीं होगा फोन आ रहा है कि भैया गुरुजी हम mehandipur चले जाएं, भैया चले जाओ mehandipur, कोई बुराई नहीं है, mehandipur जाओ, आप जाओ mehandipur, आपका आपका जन्म श्री अधिकार है अपने बाबा के श्री चरणों में जाना, इसमें कोई बुराई नहीं है।
हम क्यों रोकेंगे?
लेकिन वहां पर समझ के जाइए, कार्यक्रम करके जाइए, बढ़िया तरीके से जाइए, ताकि आपको किसी भी प्रकार का वो ना हो, आप संकट वापस ना आए, कार्रवाई करके जाओ और सही तरीके से वहां पर देखो क्या है, आपके संकट किस प्रकार का है, किस नस्ल का है, क्या क्या कार्य है, घर में संकट कर रहा है, ऐसे लुच्चापंती कर रहा है, क्या किस प्रकार के कार्य कर रहा है।
संकट वापिस ना आए।
तो भैया इस प्रकार के संकटों को वैसी ही सजा दीजिए, वैसी ही सजा दिवाइए और दिवाकर उसको तुरंत mehandipur छोड़ाइए। और mehandipur छोड़ने के बाद जैसा मैंने आपको विधि विधान, ये अगर गुरु के सानिध्य मिलता है तो बहुत उचित रहता है। अब बहुत से लोगों क्या करते हैं, वैसे तो भैया लाखों रुपए खर्च देते हैं जगह जगह। अब सभी पांचों उंगलियां एक बराबर तो नहीं होती ना, भगवान ने ये पांच उंगलियां तभी तो अलग अलग प्रकार की बनाई है, क्योंकि हर व्यक्ति के अलग अलग विचार हैं। जैसे कि कोई व्यक्ति इसमें अनलाइक भी कर सकता है, पच्चीस लाइक भी कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं पचास लाइक होंगे तो एक अनलाइक तो जरूर मिलेगा कहीं ना कहीं।
Like
तो ऐसा व्यक्ति भी संसार में है। सेब के अंदर एक बांगा सेब जरूर होता है। <laughs> समझे कि समझे? जब सेब की पेटी होती है तो इसमें एक बांगा सेब जरूर मिलता है, जिसकी नस्ल बेज नस्ल की होती है।
नहीं, उसका स्ट्रक्चर ही अलग होता है,
तो हाँ, तो इस प्रकार की देखो हम जो कार्य कर रहे हैं भैया, हमारा कोई इसमें हित तो ना है, हम तो जन कल्याण का कार्य कर रहे हैं।
शेप अलग।
जो लोग जुड़ते हैं ठीक है, welcome है, नहीं तो भैया हम तो कभी मना नहीं कर, आपको कभी रोकते नहीं mehandipur जाओ ना जाओ। हम तो, हमारा तो मकसद यही है कि बाबा से अधिक से अधिक लोगों को जोड़ना और अधिक से अधिक लोगों को mehandipur लेके जाना। तो प्रेत ऐसे कई प्रकार के अनगिनत कार्य करते हैं, लड़की के शरीर को भी पकड़ते हैं, लड़के के शरीर को भी पकड़ते हैं। तो इस प्रकार की उनकी बुद्धियों को भ्रमित कर देते हैं, पूजा नहीं करने देते।
हाँ, लड़ाई झगड़ा करवाते हैं।
जब भी कभी लड़ पूजा करने बैठो, लड़ाई झगड़ा उत्पन्न हो जाएगा घर के अंदर। ऐसे बहुत से कार्य उत्पन्न होंगे जो आ, बाद में जब सोचता है, बाद में जब उसको हटता है ना, जब वो जब इक्कीस ग्राम का वजन सिर से हटता है, मैंने आपको आत्मा का वजन बता दिया इक्कीस ग्राम, तो वो जब शरीर से हटता है तो वो सोचता है ओहो यार ये काम तो मैंने गलत किया था, ये तो मैं करना ही शोभा, ये तो शोभावान है ही नहीं, ये तो ये तो पता नहीं मेरे हाथ से कैसे हो गया।
ये कैसे हो गया?
तो कहीं ना कहीं ऐसे कार्य होते हैं, कहीं ना कहीं ये हमारी बुद्धि को पकड़ लेते हैं और बुद्धि को पकड़ने के कारण हमारी इंद्रियों के ऊपर काबू बना लेते हैं। जब हमारी इंद्रियां इंद्रियां जो हैं किसी और के वश में आ जाएंगी तो वो हमारी सोचने समझने की शक्ति जो है वो विफल हो जाएगी। उसमें हमें सोचने शक्ति, अब बंदा जो सुसाइड कर रहा है वो सोचता थोड़ा है, मैं प्रेत ही, वो बनेगा भी प्रेत ही, ये छोड़ दो, वो गति नहीं होनी।
वो बना रखी है वीडियो हमने ऐसे ना।
हमने वीडियो बना रखी है इसके ऊपर, जो ससुरा मरने जावेगा भगवान के, अपने भगवान की देह का नुकसान करेगा, जो भगवान ने ये शरीर धर्मशाला किराए के लिए मकान में बैठे हो आप, तो मकान मालिक तो आपको छोड़ेगा नहीं, वो तो कोर्ट केस करेगा आपके नाम का। तो इसी प्रकार भैया इस देह का नुकसान करने वाले व्यक्ति के साथ इस प्रकार का प्रेत योनि जरूर प्राप्त होते और वो दूसरे खुद तो मर जाए, लेकिन वो अपने परिवार में सेते हैं, <laughs> अपने परिवार को सेते हैं, परिवार में निकलते हैं, परिवार में निकलते, चाचा ताऊ में निकलते हैं, कहीं ना कहीं तो वो निकले हैं, वो कहीं ना कहीं तो वो चीजें आकर निकलती हैं। वो, वो वही चीज फिर बाद में कहती है, ओ हो तू भी था क्या? हाँ मैं भी था भाई, मुझे भी mehandipur में बिठा दीजिए फिर। और फिर जब एक निकलता है फिर दूसरा, दूसरा निकलता है तीसरा, तीसरा निकलता है चौथा। तो इस प्रकार की बुद्धि को आपकी भ्रमित करके रखते हैं, दिमाग को खराब करके रखते हैं और बुद्धि को ही पकड़ते हैं वो। बुद्धि को कई चीज होती हैं कि जो कार्रवाई में गंदे तरीके से चलाई जाती हैं, जैसे कि बहुत ही गंदे तरीके से कई चीजें नीचे से चलती है, कई चीजें ऊपर से चलती हैं।
करी कराई से भी
हमारे शरीर के अंदर नौ द्वार हैं, नौ द्वारों से कहीं भी आत्मा प्रवेश कर सकती है और ये नौ द्वारों को बंद करने की विधि जो होती है वो श्री बालाजी महाराज की कृपा से वो जो जान जाए वो अब उनके शरीर में अन्यथा कोई और आत्माएं प्रवेश नहीं करती। ये शरीर के अंदर जो आत्माएं प्रवेश करती हैं वो उन्हीं द्वारों से करती हैं। और जो बंदा गलत कार्य करता है, हाँ,
वो आ, तो ये भी बता दें आप कि कैसे उनसे बचा जाए, उनको कैसे क्या करना चाहिए,
भैया बचने के लिए तो भैया अभी मैं जैसे अभी शुरू से आपको बताया था, श्री सही गुरु का चयन कीजिए। अब किसी व्यक्ति ने कहा कि गुरुजी गुरु कैसे चुने? गुरु चुनने के लिए पहले अपने आप को चुनो।
उसके लिए वीडियो बनाएंगे।
इस पे हम गुरु पे वीडियो बनाएंगे, अपने आप को चुनो।
अब गुरु पूर्णिमा आ रही है आगे, चौबीस पच्चीस की शायद,
हाँ, तो उस पे भी अगर आप चाहते हो गुरु पूर्णिमा में वीडियो बने तो अभी आपके 11 लाइक नहीं, 11 या आ गए ग्यारह, ग्यारह या से
कमेंट कर आ गए हैं। हाँ, तेरह चौदह, तेरह चौदह पंद्रह बीस है।
तो जरूर बनेगी आपकी दरखास्त वाली वीडियो भैया, जरूर बनेगी अगर आपके ऐसा आ गए हैं तो। अगर आप चाहते हो गुरु पूर्णिमा पे भी विधि वीडियो बनाएं और गुरु की मानो कैसे कैसे हम उस गुरु को धारण करें या कैसे चयन करें गुरु का, तो उस पर भी हम वीडियो जरूर बनाएंगे अगर आपकी इच्छा हो तो।
वीडियो बनाए का चयन कैसे,
भैया आप ही तो हो सब कुछ, आप ही तो देखने वाले हो, और कौन देखेंगे, हम क्या किसको दिखाने जाएंगे भैया, आपके लिए तो वीडियो बना रहे हैं हम।
हाँ
तो इसी प्रकार का हम जितना आपको बताया, ऐसे बहुत से कारण हो सकते हैं। और वो कभी अभी बहुत से लोग मेरे से मिलना चाहते हैं, कमेंट में लिख रहे हैं, तो भैया जब मैं mehandipur जाऊंगा तो मैं संगत लेके जाऊंगा, उससे उससे पहले एक वीडियो बनाऊंगा और वीडियो में बता दूंगा आपको।
ये वीडियो तो वीडियो जरूर बनाएंगे उसके तब तक क्या पता लाइव आ जाए, हम आ सकते हैं।
अगर आपको अगर आपको परमानेंट मेरे साथ जुड़ना है तो आप पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे उसमें व्हाट्सएप पे आप लिख दीजिए कि गुरुजी हम mehandipur चलना चाहते हैं। देखिए mehandipur जाना, आप ये ना सोचो कि संकट आज चला गया और आज उतर गया।
ऐसा नहीं होएगा, ऐसा नहीं होता, जल्दी से नहीं उठता क्योंकि वहां पर कोई अभी भोग नहीं लग रहा है, अभी कोई भोग नहीं लग रहा है। जब भोग लगे तो भैया हम भी चलेंगे आपके साथ, हमें भी ले जाना आप, हम आपको क्या लेके जाने वाले, आप हमें ले जाना भैया, आप ही लेके जाने वाले हो हमें। तो दोस्तों ये मैंने कुछ संकेत बताए हैं आपको, इसको बढ़िया तरीके से जानिए और अपने परिवार पे अनुभव करके आप समझिए।
हम्म हम्म।
ये देखिए ऐसे बंदे मानते नहीं है, अब कॉल पे धब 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 धब, मानो अभी पता है कि टाइम हो गया है, बंद है। तो दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज।
जय श्री राम, जय।
mehandipur की पवित्र शक्तियां आपका कल्याण करें। अच्छा, तो एक क्वेश्चन और है कि भगवान राम के चार भाई थे, समझ गए, तो उन चारों भाइयों का क्या नाम था? ये छोटे छोटे क्वेश्चन पता है क्यों पूछ रहा हूं मैं, अगर कोई छोटा बच्चा भी देखता है ना तो उसका भी ज्ञान बढ़ता है। अगर वैसे ये कोई जरूरी नहीं है कि आप, अगर आपको क्या मान लो कई आज की जनरेशन को ज्ञान नहीं है, मैंने कई लोगों को मेरे पास आते हैं तो मैं उनसे पूछता हूं, बेटा hanuman chalisa सुनाना नहीं आती, समझ गए।
घर में सबसे पूछ सकते हैं हम।
तो ऐसे ही मैं जनरेशन के नॉलेज के लिए क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि भगवान राम के चार भाइयों थे, तो चार भाइयों के नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। तो दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। जो बंदे वीडियो को देखते हैं उनके परिवार के ऊपर बाबा की असीम कृपा बनी रहे, ऐसी कामना अपने इष्ट देव से करता हूँ।